हे गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कॉम्बो रेसिपी जो कि है बिहारी आलू का चोखा और सत्तू का पराठा। बहुत ही फेमस रेसिपी है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम गैस ऑन कर लेंगे और उसके ऊपर एक ये जाली सी रख लेंगे जिसपे कि हम बैगन और ये सब भूनते हैं। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे टमाटर भून लूँगी। तो टमाटर को अच्छे से जब तक कि जो उसकी स्किन है वो ब्लैक ना हो जाए, इस तरीके से हम अलट पलट के उसे भून लेंगे। तो जो स्किन है वो पूरी काली हो चुकी है। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ आलू। ये आलू हमने बॉईल करके रखे हुए हैं, तीन आलू लिए हैं मैंने। और इसको हम वैसे तो ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन हल्का सा एक स्मोकी जो फ्लेवर होता है वो आ जाए, और ये जो ब्लैक ब्लैक से स्पॉट्स आते हैं ना, एक स्मोकी स्मोकी सा जो फ्लेवर आता है वो काफ़ी अच्छा लगता है, इसलिए इसको हल्का सा सेक लेंगे। तो जो ये देख रहे हैं आप, ये काले काले जो निशान आप आलू में आ गए हैं, तो हम गैस को बंद कर देंगे और इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अब आलू क्योंकि बॉयल है, ऑलरेडी हमने छील रखा है, तो टमाटर को हम छील लेते हैं। एक कटोरी में लेंगे पानी, हाथ को गीला करेंगे और उसके बाद जब गीला करके आप टमाटर को छीलते हैं ना गाइस, तो इस तरीके से आप देखिए कि बहुत आसानी से ये छिलका निकल जाता है। हाथों में इसके चिपकने के चांसेस कम रहते हैं। तो ये देखिए टमाटर क्योंकि अंदर तक अच्छे से कुक हो चुका है, तो जो इसकी स्किन है वो आराम से निकल जाएगी। और अब क्या करेंगे, जो टमाटर के ऊपर की जो ये आई होती है इसको हम काट लेंगे, इसको निकाल के फेंक देना है हमने। और एक बोल में आलूओं को अच्छे से हम मैश कर लेंगे, क्योंकि उबले हुए हैं तो आसानी से मैश हो जाएगा। ग्रेट यहाँ पे ना करें, हाथ से ही मैश कर लें। और यहाँ पे जो टमाटर हमने रोस्ट किए हुए थे, भुने हुए टमाटर, इसको हम रफली चॉप कर लेंगे, क्योंकि इसे भी हमें इसके साथ मैश करना है। आप किसी पोटैटो मैशर की हेल्प से भी इसे मैश कर सकते हैं। काट के मैंने इसलिए किया है क्योंकि थोड़ा जल्दी मैश हो जाए इसलिए। तो देख सकते हैं आप, आलू और टमाटर जो हैं वो हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। वैसे तो आप चाहें तो टमाटर अवॉइड भी कर सकते हैं, कई लोग टमाटर का चोखा बनाते हैं अलग से, आलू का बनाते हैं अलग से, लेकिन हमने यहाँ पे मिक्स करके बनाया है। और अब बारी आती है, इसमें हमने डाल दी हरी मिर्च की और बारीक कटा हुआ प्याज। तो हरी मिर्च और प्याज आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिए, फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर डलती हैं। और डाल दीजिए नमक, थोड़ा सा काला नमक और आधा नींबू का रस। नींबू का रस आप ज़रूर डालिए क्योंकि एक जो खटास सी इसके अंदर आती है ना, वो बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देती है। नमक दोनों यूज़ करिएगा, थोड़ा सा वाइट वाला और थोड़ा सा काला नमक। और लास्ट में डालेंगे हम इसके अंदर एक चम्मच सरसों का तेल। कच्चा सरसों का तेल हमने लिया है। आप सोचेंगे कि कच्चे सरसों के तेल की स्मेल आएगी, लेकिन ऐसा नहीं होता। एक बहुत ही बढ़िया ट्रेडिशनल सा जो फ्लेवर इसके अंदर आता है ना, वो बहुत ज़रूरी है और वो उसी से आता है। तो चोखा बन के रेडी है। अब यहाँ पे हम सत्तू की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे लिया हमने सत्तू, ये भुने हुए चने का पाउडर होता है वो लिया है। और इसमें डाल दी हमने थोड़ी सी कलौंजी और थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन को आप हाथ से ऐसे क्रश करके डालिए तो बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। और अब यहाँ पे हम डाल रहे हैं गाइस, ये आम का जो अचार होता है ना, जो घर में आम का अचार हम बनाते हैं, उसका मसाला और उसका बचा हुआ तेल हमने यहाँ पे यूज़ किया है। अगर आपके पास आम का अचार नहीं है तो आप जो मार्केट का अचार होता है उसमें भी जो पीसेस होते हैं उसको भी बारीक बारीक चॉप करके उसके जो तेल होता है आप वो यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये जो अचार का मसाला होता है ये ही बहुत बढ़िया फ्लेवर इसके अंदर डालता है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसको एक मॉइस्ट सब लुक दे देंगे, लुक भी नहीं टेक्सचर इसको देंगे ताकि इसमें एक बाइंडिंग आ जाए हल्की सी। थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के ये देखिए, अगर हम इसको हाथ में ऐसे मुट्ठी बनाएं तो इसकी मुट्ठी बनेगी। वैसे तो जो ट्रेडिशनल सत्तू का पराठा होता है उसमें जो घर के बने हुए आम के अचार का मसाला ही डलता है, तो हमने वही डाला है। स्टफिंग रेडी है। अब नॉर्मल आटा हम गूंदेंगे, उसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हमने तेल डाला है। और ये देखिए, जैसे नॉर्मल रोटी के लिए हम पराठा गूंद आटा गूंदते हैं ना, वैसे ही गूंद के इसको रेडी कर लेना है। तो देखिए हमारा आटा बन के रेडी है। दस मिनट रेस्ट करने के बाद हम इसकी लोइयाँ तोड़ेंगे। और थोड़ा सा जो सत्तू का पराठा होता है ना, वो थोड़ा सा मोटा बनता है, तो इसलिए हमने इसकी जो लोई है वो थोड़ी सी बड़ी बनाई है। और अब इसको क्या करना है, हम हल्का सा बेलेंगे। और अब जो हमने सत्तू और अचार के मसाले की स्टफिंग बनाई थी ना, वो हम इसके अंदर डालेंगे। बहुत ही बढ़िया रेसिपी होती है ये। आप तो जितना स्टफिंग आपको चाहिए आप उतना डालिए। और फिर इस तरीके से हम आलू के पराठे या कोई भी स्टफ्ड पराठा बनाते हैं गाइस, उसकी तरह से आप इसको अंदर हल्का हल्का दबाइए और इसकी फिलिंग को पैक कर दीजिए। तो मैंने ये रोटी जो बनाई थी इसको ऊपर से इस तरीके से सील कर दिया है और उसके बाद हम इसे बेलेंगे। तो ये देखिए अच्छे से पैक हो चुका है। थोड़ा सा सूखा आटा हम इसके अंदर और लगाएंगे। जितने भी क्रैक्स वगैरह हमें दिख रहे थे तो हमने इसको चिपका दिया और अब हम इसे बेलना शुरू करते हैं। तो हल्के हाथों से आप इसे घुमाते हुए बेलिए, बिल्कुल आसानी से बेल जाएगा। और दूसरा इसके अंदर सबसे प्लस पॉइंट ये है कि इसके फटने के चांसेस भी बहुत ही कम रहते हैं। जैसे आलू या मूली के पराठे हम बनाते हैं तो वो फट जाते हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी नहीं फटेगा आपका। तो ये देखिए इसकी थिकनेस आप देख रहे हैं। अब क्या करना है, इसको सेकिए तवे पे, जैसे नॉर्मल पराठा या रोटी आप सेकते हैं तो अच्छे से उलट पलट के इसे हम सेक लेंगे और उसके बाद हम लगाएंगे इसके अंदर घी। तो पहले तो देख लेते हैं कि देखिए जो इसकी कुकिंग है वो अच्छे से हो जाए, उसके बाद आप इसके अंदर घी लगाइए। हल्के हल्के से ब्राउन ब्राउन जो स्पॉट्स हैं गाइस वो आने लग गए हैं और अच्छे से आप इसको जब प्रेस करेंगे ना स्पैटुला से तो ये अपने आप ही फूलना शुरू हो जाता है। और ये देखिए हमारे जो पराठे हैं इस तरीके से बन के रेडी हो गए हैं। और क्या करना है आपको, इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए। आप इसको पहले तो मैं आपको इसको काट के दिखा देती हूँ कि इसके अंदर की जो स्टफिंग है वो कैसी है। तो चाकू से या पिज़्ज़ा कटर किसी से भी आप इसको काटिए। अभी थोड़ा सा गर्म है, मैं आपको दिखाऊँगी। तो ये देखिए कट चुका है और अंदर की स्टफिंग देख रहे हैं आप कितने अच्छे से चिपकी हुई है और फैली भी हुई है, इवनली स्प्रेड हो रखी है। ये हमारा पराठा सत्तू का बनके रेडी है। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको ज़रूर पसंद भी आएगा ये। तो ये है हमारा आलू का चोखा और हमारे सत्तू की पराठा। तो होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you for watching.